हेलो एवरिवन इस वीडियो के तुरू आज हम सभी देखेंगे कि यूटिलिटी कार्ड को रिफिल कैसे कर रहा है यूटिलिटी कार्ड को रिफिल हम यूटिलिटी वॉलेट से करते हैं और पेट्रो कार्ड को रिफिल हम शॉपिंग वॉलेट से करते हैं ये एक चीज मैं आ बाद हमने add utility wallet पर जाना है, add utility wallet पर जाने के बाद हमें ये इस तरीके से address दिखेगा, इसे हम copy कर सकते हैं और इसमें हमें किसी wallet से, किसी भी wallet से हम इसमें transfer कर सकते हैं, हमारे पास जो account है, उसमें already transaction हो रखी है, मतलब already हमने transfer कर रखा है, कुछ ubit coin हमारे इस particular user ID पर, और अब हम देखेंगे कि कैसे आप website से ही ubit utility card को refill कर सकते हैं, यहाँ पर सबसे top पर refill your cards का option है, आपने इस पर click करना है, then आपने ubit utility card refill को select करना है, then refill your card, आपको जितनी भी amount का, जैसे यहाँ पर हमने 4000 का refill करना है, तो हमने 4000 select किया, add to card किया, और then checkout, चेक आउट करने के बाद हमारे पास, again checkout, उसके बाद हमने e-wallet select करके proceed to pay करना है, then हमें अपना wallet password डालना है, और validate करना है, उसके बाद capture code डालना है, then accept terms and conditions, and then proceed to pay, तो यह हमारा जो refill है, यह बिल्कुल success हमारा हो चुका है, उसके बाद अब आप wait करेंगे, कि इसका 24 hours का wait करेंगे, so that इसका status जो है complete हो जाए, जैसे इसका status complete होगा, you will be able to swipe the card, आप कहीं पे भी से swipe कर पाएंगे, बिल्कुल